सुप्रभात विद्यार्थियों, आप नोट करें, जिस विषय पर आज बात होगी वो आपका कोड है BHDAE-182। मैं रिपीट करता हूँ, BHDAE-182, और इसका विषय है हिंदी भाषा और संप्रेक्षण। कल मैंने आपको बताया था हिंदी भाषा पर हमने विस्तार रूप से चर्चा की थी। हिंदी भाषा किस तरह अलग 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 सोपानों से गुजरती हुई आज यहाँ पहुँची, उसके बारे में मैंने आपको बताया था। आज हम जो बात करेंगे वे बात करेंगे हम कृष्ण काव्य पे और राम काव्य पर। मैं थोड़ा सा पिछला दोहराऊंगा कि हमने कल क्या किया था। कल मैंने आपको बताया था कि भाषा हिंदी जो है वो एक भाषा है, यानी हिंदी का अपना स्वरूप है, अपना उसका नेचर है, अपनी उसकी प्रकृति है और इसकी पांच उपभाषाएं हैं। कल आपसे हमने बात की थी कि पांच उपभाषाओं के साथ ही इसकी सत्रह बोलियां हैं और बाद में भाषाविद जो भाषा के वैज्ञानिक हैं उन्होंने दो और बोलियों की खोज की, जिसे अंगिका और बज्जिका जोड़ा गया बाद में। फिर हमने आदिकाल के कवियों का विस्तार रूप में यहाँ अध्याय किया था। उसके बाद हमने भक्ति काल में प्रवेश किया था। भक्ति काल में हम दो धाराओं को विस्तृत रूप से हमने यहाँ पढ़ाया गया था, वो थी संत और सूफी। आज हम जिस पर बात करेंगे विस्तृत रूप से बात करेंगे और मैं आज आपको जो स्पष्ट करूंगा वे उदाहरण के साथ, क्योंकि जब भी संप्रेक्षण आपको पाठ्यक्रम में संप्रेक्षण, और संप्रेक्षण का अर्थ यह होता है वक्ता और जब वक्ता बोलता है और श्रोता सुनता है, और सफल संप्रेक्षण वही कि जो वक्ता बोल रहा है वो श्रोता आ जाए, उसको संप्रेक्षण, जिसे अंग्रेजी में कम्युनिकेशन कहा जाता है, कम्युनिकेट कहा जाता है। आज हम बात करेंगे कृष्ण काव्य पे। कृष्ण काव्य जो है कैसे रचा गया, उसकी विशेषताएं क्या थी। आप जानते हैं कि सूर है पूरे विश्व में कृष्ण भक्ति की जो अविरल धारा प्रवाहित हुई उसे प्रवाहित करने का। अब मैं पहले आपको सूरदास के विषय में पहले बताऊंगा कि सूरदास कौन थे, उनकी कितनी रचनाएं थी, उन्होंने कौन सी भाषा का प्रयोग किया। सूरदास की जो भक्ति थी वो पहले दास्य भाव की थी, दीन भाव था, लेकिन जैसे उन्हें पता लगा कि वल्लभाचार्य गऊघाट पे आए हैं, वे उनके दर्शन को गए।
उनके गुरु का नाम वल्लभाचार्य था। वल्लभाचार्य ने उनसे कहा, कुछ कुछ पद सुनाइए मुझे सूरदास। तो उन्होंने कुछ पद सुनाए, लेकिन वल्लभाचार्य को लगा कि आप तो सूरदास हैं, सूरदास इतने दीन पदों को नहीं लिख सकता। इसलिए उनकी जो शिक्षा और दीक्षा से, वल्लभाचार्य की शिक्षा और दीक्षा से उन्होंने सख्य भाव की भक्ति को अपनाया। वल्लभाचार्य ने कहा, सूर होके ऐसे को गिगियात काहे को, सूर होके ऐसे को गिगियात काहे को, कुछ भागवत लीला वर्णन करो। उनसे प्रेरणा पाकर, अपने गुरु वल्लभाचार्य से शिक्षा और दीक्षा पाकर उन्होंने कृष्ण के साथ सख्य भाव स्थापित किया। अब कृष्ण की भक्ति करने में केवल सूरदास नहीं, कई अनेक कवि हुए हैं जिन्होंने कृष्ण मार्ग की शाखा का पोषण किया, उसको पुष्पित किया, उसको पल्लवित किया। दास, कृष्णदास, चतुर्भुज शीत स्वामी, गोविंद स्वामी, मीराबाई स्वयं, श्री भट्ट, रसखान, इन सभी कवियों ने कृष्ण जो कृष्ण धारा थी उसको संपोषित किया, उसको पुष्पित किया और उसकी सुवास पूरे विश्व में फैला दी। अब हम बात करेंगे कि कृष्ण काव्य की विशेषता क्या थी। जो कृष्ण काव्य की पहली विशेषता थी वो थी कि इन कवियों ने, जितने भी कृष्ण मार्गी शाखा के कवि हैं, उन्होंने श्री कृष्ण को पूर्ण ब्रह्मा माना है, यानी वो पूर्ण ब्रह्म है। आप देखिएगा हरिवंश पुराण, भागवत पुराण, जितने भी पुराण हैं, चाहे वो विष्णु पुराण, वहां पर जो है हमें कृष्ण का वर्णन मिलता है। और कृष्ण जो है सोलह कलाओं से संपूर्ण जो है उनका व्यक्तित्व है, बड़ा विराट और बड़ा ही संपूर्ण व्यक्तित्व है। सोलह कलाओं से निपुण माना जाता है उनको, कृष्ण को। तो इन कवियों ने क्या किया, कृष्ण को सोलह कलाओं से पूर्ण ब्रह्म माना और क्या किया, कृष्ण के अप, अपने आराध्य के प्रति भक्ति को व्यक्त, श्री कृष्ण को पूर्ण ब्रह्म मान के उनकी उपासना करना, उनकी साधना करना। अब हम बात करेंगे जो कृष्ण भक्त कवियों ने किया, वो था राधा कृष्ण की लीलाओं का गान। चाहे वो वृंदावन था, उनकी कविताओं का विषय, उनके काव्यों का विषय, चाहे वो मथुरा था, चाहे गोकुल था, जहां जहां कृष्ण ने, चाहे वो रास लीलाएं की, किसी भी प्रकार की लीलाएं, चाहे उन्होंने राधा के साथ लीलाएं की, उसको वर्णन किया उन्होंने कृष्ण भक्ति साहित्य में। लेकिन कृष्ण भक्ति साहित्य में उनका वर्णन इसलिए किया गया क्योंकि वे अपने आराध्य श्री कृष्ण के प्रति अपनी भावनाओं को, अपनी भक्ति को, अपनी साधना को और अपनी श्रद्धा को और अपने विश्वास को प्रकट करना चाहते थे। एक बहुत प्राचीन कवि हुए हैं कृष्ण भक्त कवि, जो सूरदास से भी पूर्व थे, उनका नाम था श्री भट्ट। उन्होंने लिखा, जय श्री राधिके सकल सुख साधिके, यानी उन्होंने राधा के प्रति, कृष्ण के प्रति, वहां पर जितना भी ब्रजमंडल है, ब्रजांग, अपने भावों को और अपने विश्वास को, ममता को व्यक्त किया है कृष्ण भक्त कवियों ने। हम बात करेंगे कृष्ण भक्त कवियों की जो वात्सल्य वर्णन। अब आपको चाहे हिंदी साहित्य के इतिहास में जब जब आप हिंदी साहित्य का कृष्ण साहित्य उठाएंगे तो आपको वहां दृष्टिगोचर होगा कि वात्सल्य का अर्थ क्या होता है। वात्सल्य वर्णन जो है पूरा हमें जो है पूरा एक दस्तावेज मिलता है वात्सल्य वर्णन का। अब आपको मैं बताऊंगा कि वात्सल्य वर्णन है क्या, वात्सल्य कहते किसे हैं, ये परंपरा कहाँ से आई। आ, वात्सल्य का अर्थ होता है, सुनिए बड़ी गौर से, इसको नोट भी कर, अपने पुत्र या पुत्री के प्रति ममत्व होता है, स्नेह होता है, अगाध प्रेम होता है, उसे वात्सल्य कहते हैं। मैं रिपीट करता हूं, जो मां का अपने पुत्र के प्रति, अपनी पुत्री के प्रति जो अनन्य प्रेम होता है, ममत्व होता है, अगाध जो स्नेह होता है, उसे वात्सल्य वर्णन कहते हैं, वात्सल्य कहते हैं। सूरदास से पूर्व कबीरदास की कविताओं में भी हमें, उनके दोहों में हमें वात्सल्य वर्णन मिलता है। मैं कबीरदास को सुना के फिर पुनः जो है सूरदास पर लौटूंगा। कबीरदास ने भी कहा, हरि जननी मैं बालक तेरा, काहे ना अवगुण बख्शू मेरा, सूत अपराध करे दिन केते, जननी के चित्त रहे ना तेते, कर गही केस खात जो करे जो घाता, ताऊ ना हेत उतारे माता, कहे कबीर एक बुद्धि विचारी, बालक दुखी दुखी महतारी। कबीरदास ने कहा कि माँ का अपने बच्चों के प्रति इतना प्रेम होता है कि जब वो उसको पयपान करवाती है, अपने शिशु को, बालक को दूध पिला रही होती है और छोटा बालक उस है, तब भी माँ जो है अपने पुत्र को पटक के वो अपना ममत्व, अपना जो है स्नेह उस पर लौटाती रहती है। तो सूरदास की कविताओं में, सूरदास के पदों में हमें जो है वात्सल्य वर्णन मिलता है। सूरदास ने क्या किया, कृष्ण की जो जो बाल लीलाओं का बड़ा मनोवैज्ञानिक चित्रण किया है। अब सूरदास जो है अपनी माँ से पूछते हैं कि माँ माँ कि मैंने माखन नहीं खायो, वो पकड़ लिया गया माखन खाते हुए। तो यशोदा ने एक जो है आ, आ, उसको मारने के लिए कोई सोटी पकड़ी, लेकिन वो पुनः पुनः तर्क करते हैं। अब देखिए बाल लीला का वर्णन, मैया मैं नहीं माखन खायो, ख्याल परे यह सवा सख मेले, मोहे मुख लिपटायो। कि मैंने माखन नहीं खाया, ये जो मेरे सखा हैं, मेरे दोस्त हैं, इन्होंने जबरदस्ती जो है मेरे मुख पर ये माखन लगा दिया है। अब देखियो, अब वे शिकायत लेके भल परत की शिकायत लेके है बच्चों की, शिशुओं की, शिशुओं क्रीड़ा का वर्णन सूरदास ने किया। वे कहते हैं, मैया मोहे दाऊ बहुत खिजायो, मोसो कहत मोल को लीनो, तू यशुमति कब जायो। पुनि पुनि कहत है को है माता, को है तुमरो तात, क्या कहूँ एह रिसके मारे हो नहीं खेलत जात। वे कहते हैं कि जो बलराम है वो बहुत दुष्ट है, वो बार बार मुझसे ये प्रश्न पूछ रहा है कि यशोदा जो है गोरी है, नंद बाबा गोरे हैं, फिर तू कैसे काले रंग का हो गया, तेरा वर्ण क्यों काला है, वो मुझे क्या है खिजा रहा है, बार बार शिकायतें लेके वो शोध। और उनकी कई लीलाओं का वर्णन सूरदास ने किया। वे एक बार जिद पर अड़ गए कृष्ण और बहुत ही रोचक चित्रण किया सूरदास ने। मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ। अब बाल स्वभाव था उनका, तो उन्होंने कहा कि मैं खिलौना लेना चाहता हूँ। उन्होंने चांद की तरफ इशारा किया कि मुझे तो वैसा ही खिलौना चाहिए। तो इस प्रकार सूरदास ने अपने सूर सागर में कृष्ण की सभी बाल लीलाओं का वर्णन बड़े स्वाभाविक और मनोवैज्ञानिक, मनोवैज्ञानिक का अर्थ होता है जब मन की अवस्था को पढ़कर, मन की उठापटक, मन के तनावों को पढ़कर जब कोई कवि, कोई लेखक, कोई निबंधकार लिखता है तो वो मनोवैज्ञानिक होता है। तो सूरदास ने बड़े मनोवैज्ञानिक तरीके से बालकों की, शिष्यों की मनस्थिति के अनुरूप जो है श्री कृष्ण की लीलाओं का, बाल लीलाओं का वर्णन किया है। यद्यपि हम बात करें वात्सल्य वर्णन की, तथापि एक बहुत महत्वपूर्ण अंश है कृष्ण भक्ति काव्य साहित्य में, वो है भ्रमर गीत। और भ्रमर गीत का जो लिखा गया, सूरदास द्वारा लिखा गया, वे किसी भंवरे को संबोधित करते हुए लिखा गया। ये कथा आप जानते हैं, जब सूरदास सूरदास ने भी लिखी है, भागवत पुराण में भी लिखी है कि कृष्ण को गोकुल से मथुरा बुला लिया गया। अब जैसे ही मथुरा बुलाया, वहां की गोपियां, ब्रज आंगनाएं, ब्रज की आंगनाएं, स्त्रियां सारा दिन विलाप करती हैं। और किया अपने मित्र, अपने कि वे अपने ब्रज में जाएं और गोपियों को कहें कि वे निर्गुण ब्रह्म की उपासना करें। जो प्रेम मैंने आपके साथ किया, जो स्नेह वो मुझे करती हैं, वो निर्गुण के प्रति अपने आराधना को व्यक्त करें। आपको एक बात यहाँ बताना चाहूँगा कि उद्धव और कृष्ण की आकृति, आकार, उनके वस्त्र, उनका मुकुट, उनके कानों में जो कुंडल, उनकी वेशभूषा, उनका कद।
इसलिए सूरदास ने एक स्थान पर यह भी लिखा है, सखा सखा कुछ अंतर नाही, भरी भरी अंक लहे। दोनों मित्रों में कोई किसी भी तरह का अंतर नहीं था। वे समझाने के लिए गोपियों को ब्रज में आते हैं और वे सिखाते हैं कि निर्गुण की उपासना करो, निर्गुण को, निर्गुण की पूजा करो। लेकिन क्या हुआ, जो ब्रज की गोपियां बहुत व्यवहार की धनी थी, वे जानती थी कि उद्धव जो हैं हमसे बड़े हैं, हम इनके साथ तर्क तो कर सकती हैं लेकिन प्रत्यक्ष डायरेक्ट जो है हम डायलॉग्स नहीं इनके साथ कर सकती। तभी क्या हुआ, एक भंवरा एक सखी के एक गोपी बैठ जाता है। अब गोपियों को मिल गया बहाना और गोपियों ने क्या कहा, क्या किया, उस भंवरे को संबोधित करते हुए जो उपालंब, जो ताना कसा, वो किसके लिए? उद्धव के लिए। वो सुना किसको रही हैं? उद्धव को, क्योंकि उद्धव जो लेके आए थे ज्ञान की टोकरी, निर्गुण ब्रह्म की टोकरी लेके आए थे, साधना की, उपासना की, योग की, भस्म की, कि आप जो है निर्गुण की उपासना करो, इंद्रिय निग्रह करो। लेकिन जो गोपियों को ये तनिक स्वीकार नहीं था, वे तो कृष्ण के प्रति समर्पित थी, वे तो सगुण के प्रति समर्पित थी। तो अब उनको जैसी भंवरा एक सखी के पैरों में आकर बैठ गया, अब मिल गया गोपियों को बहाना। और गोपियों ने जो ताने कसे, इसलिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इस काव्य को उपालंभ काव्य यानी ताना, किसी को खरी खोटी सुनाना, सुनाई जा रही है किसको? उद्धव को। लेकिन संबोधित किसे किया जा रहा है? संबोधित किए, किया जा रहा है भंवरे को। अब वो सुनाती हैं, वो क्या कहती हैं भंवरे को, सुनिए। आयो योग सिखावन पांडे, परमार्थी पुरानी लादे, ज्यो वंजारे ठांडे, हमारी गति पति कमल नयन, की योग सीखे ते रांडे, कहो मधुप कैसे समाएंगे, एक म्यान दो खांडे। वो सुनाती हैं, मधुप क्या कहते हैं भंवरे को। वो भंवरे को संबोधित करती हुई कहती हैं कि यहाँ ब्रज की नगरी में, ब्रज की गलियों में कोई व्यक्ति योग बेच रहा है और इसे हमारे तो, हम तो सुहागने हैं, हमारे पति कौन है? श्री कृष्ण। हमारे जो पति हैं वो है मथुरा के, जो मथुरा चले गए हैं वे हमारे पति हैं। और ये जो आप योग लेके आए हैं, जो ये गठरी लेके आए हैं, जो पोटली लेके आए हैं, जो ज्ञान की चर्चा लेके आए हैं, वो जो विधवाएं हो चुकी हैं उनके लिए है, हमारे लिए नहीं। हम तो सुहागिन हैं, हमारे जो हैं श्री कृष्ण हैं, हम श्री कृष्ण की अनन्य उपासिकाएं हैं। इसलिए ये भ्रमर गीत जो है लिखा गया। और भ्रमर गीत की एक लंबी परंपरा है, बाद में भी कई तरह के भ्रमर गीत जो हैं लिखे गए।
तो जब जब आप कृष्ण भक्ति साहित्य पढ़ेंगे वहां मुख्य दो बातों पर ध्यान रखिएगा, वहां की भाषा का जो कि ब्रज थी, वहां का वात्सल्य वर्णन जिसपे मैंने आपको संक्षेप रूप में बताया, उसके बाद जो वर्णन है वो है भ्रमर गीत। अब आप देखिए जो अगला इसकी विशेषता है वो है प्रकृति चित्रण। अब देखो कृष्ण के कदम के पेड़ वहां, यमुना, जलाशय, जहां जहां कृष्ण ने रास किया, रास विहार किया, वो चांदनी, वो अलग अलग तरह के चंद्रमाओं की आकृति हमें मिलता है, क्योंकि कृष्ण ने स्वयं लीलाएं की यमुना के किनारे, कभी कालिंदी के किनारे, तो वहां के वातावरण का वर्णन जो है हम आपको। अब जो है गोपियों ने भी क्या किया, जब कृष्ण जो है मथुरा चले गए तो प्रकृति के साथ संवाद स्थापित किया। अब वे डांटती हैं पेड़ों को, वृक्षों को, पादपों को, तरुओं को कि तुम बार बार हरे क्यों हो रहे हो? कृष्ण यहां से चले गए हैं मथुरा की, तुम क्यों नहीं सूख जाते? गोपियां कहती हैं पेड़ों को, मधुवन तुम कत रहत हरे, कि हे मधुवन वन, तुम अभी भी बार बार फूलों को धारण कर रहे हो, बार बार जो है हरे हो रहे हो। विरह वियोग श्याम सुंदर के थाड़े क्यों ना जरे, कि कृष्ण के अभाव में तुम्हें खड़े खड़े जल जाना चाहिए, क्योंकि कृष्ण तुम्हारा सहारा लेकर गोपियों जो है बांसुरी बजाते थे, गोपियों को रास गोपियों के साथ रचाते थे। गौओं ने रंभाना जो है बंद कर दिया, पुष्पों ने क्या सुवासित होना बंद कर दिया, लेकिन बार बार तुम जो प्रकृति तुम हरी हो रहे हो, हरी हरी हो रही हो, बार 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 हरितिमा को धारण कर रही हो, इसको बंद करो। इस प्रकार कृष्ण काव्य में हमें प्रकृति का विस्तृत रूप से जो है वर्णन मिलता है। यद्यपि हम बात करें उसके बाद आज भी कृष्ण काव्य जो पहले लिखा गया भक्ति काल में, जिसकी सीमा थी हमने बताया 1375 से 1700 तक, उसमें तो लिखा ही गया, लेकिन आज भी समृद्ध रिवायत चल रही है, चाहे वो उपन्यासों के रूप में, चाहे वो कविताओं के रूप में। हिंदी में द्विवेदी युग में मैथिली शरण गुप्त हैं, उन्होंने बहुत बड़ा एक सुंदर काव्य रचना किया प्रिय प्रवास, जिसमें राधा और कृष्ण की जो संसारिक लीलाओं को संसारिक रंग देकर उनकी लीलाओं का वर्णन किया। अब हम भाषा के विकास की बात कर रहे थे, तो भाषा जो थी यहाँ की ब्रज थी, और ब्रज भाषा में जो बंदी एक संगीत होता है, जैसे चरण कमल बंदो हरिराई। और वहां पर याद रखिएगा, जब भी आप ब्रज मंडल की भाषा या कृष्ण काव्य की भाषा के बारे में जानेंगे तो वहां जो है ड़ के स्थान।
ड़ कि हिंदी का जो ड़ है वो ब्रज भाषा में र है। जैसे होली, यहाँ होली, लेकिन वहां ब्रजमंडल में बोली जाती है होरी। लड़का, वहां बोला जाता है लड़का। तो ड़ शब्द का जो प्रयोग है वो किस शब्द में होता है? र में। और वहां जो है मैं शब्द का हो शब्द में प्रयोग होता है। ये याद रखिएगा, कृष्ण काव्य में या ब्रजमंडल में, मथुरा में जितना भी आसपास क्षेत्र है, मैं की जगह क्या होता है? हो। हो घंटे आयो। जब जो सूरदास ने लिखा सूरसागर, तो मैं शब्द के स्थान पर वहां हो शब्द का प्रयोग हुआ है। इसलिए आप याद रखिएगा, जो ब्रजमंडल के जो कृष्ण भक्ति काव्य धारा के कवि हैं, उन्होंने कौन सी भाषा का प्रयोग किया? उन्होंने भाषा का प्रयोग किया ब्रज भाषा का। और ब्रज भाषा जो है आज भी उतनी ही समृद्ध है जितनी पहले थी। अब हम बात करेंगे राम काव्य पे। हमने कृष्ण काव्य कर, कर लिया, हमने संत काव्य किया, हमने सूफी काव्य किया, हमने कृष्ण काव्य किया, उनकी भाषा पर संक्षिप्त टिप्पणी मैंने की। अब हम बात करेंगे राम काव्य। जैसे हम राम काव्य के बारे में बात करते हैं, हमारे मानस पटल पर, हमारे मस्तिष्क पर तुलसीदास की रामचरितमानस और वाल्मीकि की रामायण जो है यकायक उभर आती है। लेकिन मैं बताना चाहूँगा, तुलसीदास से पूर्व भी राम के प्रति अनेक भक्त कवियों ने अपने अपने श्रद्धाओं को, अपनी अपनी भक्ति को व्यक्त किया। उनमें प्रमुख थे, चाहे वो ईश्वरदास थे, चाहे वो रामानंदाचार्य थे, चाहे वो अग्रदास थे, और तुलसीदास के बाद भी अनेक कवियों ने क्या किया, राम के प्रति अपने अपने भावों को व्यक्त किया। चाहे वो प्राणचंद चौहान थे, चाहे वो हृदय राम भल्ला जो कि पंजाब के निवासी थे, सबने जो किया राम के प्रति अपने अपने भावों को व्यक्त किया। अब हम बात करेंगे राम काव्य की। हिंदी साहित्य की जो अंतिम भक्ति काल की अंतिम काव्य धारा है वो है राम काव्य। और राम काव्य तुलसीदास को जानना बहुत जरूरी है। तुलसीदास के बारे में कहा गया कि आचार्य बहुत बड़े विद्वान हुए आचार्य, उन्होंने कहा कि तुलसीदास के प्रादुर्भाव को हिंदी काव्य के क्षेत्र में एक चमत्कार समझना चाहिए। यानी तुलसीदास का आना एक चमत्कार है हिंदी काव्य के क्षेत्र में। तो आप हम जो हैं रामचरितमानस के आधार पर, रामायण महानाटक के आधार पर राम काव्य की विशेषताओं का अध्ययन करेंगे। अब जो पहली विशेषता है राम काव्य की, वो है राम का स्वरूप। सभी भक्त कवियों ने, राम भक्त कवियों ने राम के सौंदर्य पर बहुत कुछ लिखा और कहा कि राम जो है सौंदर्य, शील और शक्ति का पुंज हैं। सौंदर्य से वे पूरी मिथिला नगरी को प्रभावित करते हैं और अपनी शक्ति से क्या करते हैं, रावण।
जो दंभी थे, अभिमानी थे, उनका नाश करते हैं। तीसरा, शील, यानी अपने व्यवहार से, अपने बिहेव से जो है अपने पूरे विश्व को, पूरी मिथिला को, पूरे अवधपुरी को प्रभावित करते हैं। राम के स्वरूप का वर्णन यदि हम बताऊं मैं विस्तार से, तो बहुत ही अलौकिक था, बहुत ही रंजन था। अब देखो, जैसे ही राम ने मिथिला नगरी में प्रवेश किया तो वहां की स्त्रियां अपनी खिड़कियों से, गवाक्षों से राम कर बातें कर रही हैं कि अनेक राम की तुलना में फीके हैं। उनका सौंदर्य है, उनके चेहरे पर इतना तेज है। जैसे ही वे विश्वामित्र को मिलने जाते हैं राजा जनक, तो वे वहां राम को देखते हैं। और मैं आपको बताऊं कि जनक को विदेह कहा जाता है, विदेह जिसे शरीर के प्रति कोई आसक्ति नहीं। जैसे ही वे राम को देखते हैं, तुलसीदास ने रामचरितमानस में लिखा हुआ है कि जैसे ही वे राम को देखते हैं, राम के सौंदर्य को देखते हैं, तो उस वैरागी के मन में भी अनुराग उत्पन्न हो जाता है, आसक्ति उत्पन्न हो जाती है। और वो आज अपने प्रण पर जो उन्होंने प्रतिज्ञा की होती है सीता के बारे में पछताने लगते हैं कि मैंने ऐसी प्रतिज्ञा क्यों की, और ऐसी प्रतिज्ञा ना की होती तो निश्चित रूप से जो ये विश्वामित्र के साथ राजकुमार आए हैं, मैं उनके साथ इनका विवाह कर देता। तो राम का स्वरूप इनकी प्रमुख विशेषता है। सभी राम भक्त कवियों ने राम के प्रति अपने अपने भावों को, अपने अपने उद्गारों को और अपनी अपनी संवेदनाओं को व्यक्त किया। दूसरा बात है, दूसरा तथ्य है पात्र आदर्श की स्थापना। याद रखिएगा, आज हम सारा पूरा भारत जो है टीवी चैनल पे रामायण देख रहा है, रामचरितमानस देख रहा है, और हम देख रहे हैं कि लक्ष्मण, चाहे वो भरत, चाहे वो सीता, चाहे वो दशरथ, चाहे वो हनुमंत लाल, किसी ना किसी आदर्श की स्थापना करते हुए दिखाई देते हैं। यद्यपि मैं तुलसीदास की कवितावली की बात करूं, कवितावली पर उन्होंने बहुत सुंदर लिखा है कि जब राम और सीता का विवाह होता है, राम जो सीता का विवाह होता है, किस पर करती है? अपने कंगन की, कंगन की जो परछाई होती है। राम को रूप निहारत जानकी, कंकन के नग की परछाई। जब उन्होंने राम के जो विवाह के बाद जो एक रस्म थी, जो खेलने की परात में, तो उस कंगन की छांव में, उसके बिंब में वे राम का दर्शन करती हैं। यानी मर्यादाओं की स्थापना राम भक्त कवियों की प्रमुख विशेषता है। आदर्शों की आप देखिएगा, कोई, कोई भी पात्र है रामचरितमानस का, रामायण का, वह किसी ना किसी आदर्श की स्थापना कर रहा है। तो आदर्शों की स्थापना इन कवियों की प्रमुख विशेषता रही है। तीसरी बात यदि हम बात करें यहाँ की राम भक्त कवियों की, तो बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है समन्वय भावना। अब कई बार विद्यार्थी बहुत द्वंद्व में हो जाते हैं, बहुत कंफ्यूज हैं कि समन्वय भावना होती क्या है। मैं उनको आज उदाहरण देकर समझाऊंगा, जिनसे जो है उदाहरण इतने मैंने रामचरितमानस से लिए हैं ताकि आपको याद रहेगा कि समन्वय भावना होती क्या है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने सिद्धांत व्यक्त किया, समन्वय भावना होती है कुछ झुकना और कुछ दूसरों को झुकने के लिए मजबूर कर देना, विवश कर देना, उसे कहा जाता है समन्वय भावना। अब समन्वय भावना की आवश्यकता क्यों पड़ी होगी? तुलसी कि तुलसीदास जिस युग में थे वो बड़ा वैशीला युग था, बड़ा विषाक्त विषाक्त युग था। जो शिव के भक्त थे उनको शैव कहा जाता है, और शैव कहते थे कि शिव बड़े, और विष्णु जिसे मानने वालों को वैष्णव कहा जाता है वो कहते थे विष्णु बड़े। तो इनमें बहुत मतभेद था कि शिव बड़े हैं कि विष्णु बड़े हैं, लेकिन तुलसीदास ने दोनों का समन्वय किया। अब उदाहरण देखिए, जब शिव और सती कुंभज ऋषि से, अगस्त्य मुनि से राम कथा सुनते हुए पुष्पक विमान से ऊपर की ओर से जा रहे थे, तो वह देखते हैं कि राम जो हैं लीला कर रहे हैं। जैसे अपने आराध्य को देखते हैं शिव, वे आंखें बंद कर लेते हैं और कहते हैं ये बालकांड में है, और जैसे ही वो आंखें बंद कहते हैं जय सच्चिदानंद जग पावन, अस कही चलत मनोज नसावन। उन्होंने राम को क्या कहा? जय सच्चिदानंद जग पावन। और ऐसा कहते हुए उन्होंने पुष्पक विमान जो है ऊपर से निकल गया। यानी शिव ने आराधना किसकी की? राम की। अब मैं आपको लेके जाऊंगा जहां राम सेतु जो है बन रहा है, वहां राम क्या करते हैं? पहले जो है शिव की पूजा करते हैं। अब तुलसीदास ने दिखाया कि दोनों एक ही हैं। शिव किसकी उपासना कर रहे हैं? राम की। और राम किसकी उपासना कर रहे हैं? शिव की। यानी दोनों तत्व एक ही हैं, दोनों में किसी भी तरह का तात्विक भेद नहीं है। समन्वय भावना की प्रतिष्ठा की। इसलिए तुलसी आपसे प्रश्न भी पूछा जा सकता है हिंदी साहित्य के इतिहास में कि उन्होंने तुलसीदास तुलसीदास की समन्वय भावना पर टिप्पणी करें। तो समन्वय भावना ये है बैलेंस्ड, संतुलन स्थापित किया शैवों में किसी भी तरह का, चाहे वो शैव और वैष्णवों को लेकर, चाहे वो संस्कृति और शास्त्रों का समन्वय था, चाहे वो भाषाओं का समन्वय था, चाहे वो गृहस्थ और वैराग्य का समन्वय था, सभी चीजों में समन्वय जो है उनकी पराकाष्ठा है। तुलसीदा तुलसीदास का सारा काव्य समन्वय की प्रकाष्ठा है। तो तुलसीदास को हमने समन्वय भावना आप हमेशा याद रखिएगा। तो अब जो बात हम करेंगे प्रकृति चित्रण।
हमने देखा कि आदिकाल में जो कवि थे सामंती दरबारों में थे, उनके पास प्रकृति को निहारने का समय नहीं था क्योंकि वे राज दरबारों में थे, राज प्रशस्तियां प्राप्त करते थे। लेकिन जो राम थे वो स्वयं चौदह वर्ष जो है वे रहे वनवास में। तमसा नदी का वर्णन, सरयू नदी का वर्णन, पंचवटी का वर्णन, चित्रकूट का वर्णन, विभिन्न प्रकार के वनों का वर्णन हमें जो है मिलता है रामचरितमानस में। या हम कहें वन गमन प्रसंग में, चाहे वो जो राम और सीता जहाँ मिल रहे हैं वाटिका में, पुष्प का प्रसंग में, वहाँ सब जो है प्रकृति का भरा पड़ा वर्णनों से लदी हुई है। रामचरितमानस में जगह जगह पग पग पर हमें प्रकृति चित्रण मिल रहा है। अब देखिए एक प्रकृति चित्रण का उदाहरण देखिए। राम जानते हैं कि अब जो है बारिश होने वाली है, बिजली कड़क रही है और सीता की उनको चिंता होती है कि सीता जो है भयभीत हो रही होंगी। वे लिखते हैं रामचरितमानस में, तुलसीदास ने लिखा कि राम घबरा रहे हैं और वे क्या कह रहे हैं, घन घबंड नभ गरजत गोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा, कि प्रियाहीन डरपत मन मोरा, कि सीता के बिना आज जो है बादलों में बिजली कड़क रही है और मेरा सीता के बिना मैं भयभीत हो रहा हूँ, सीता के बिना कि सीता का वहाँ अशोक वाटिका में किसी वो अशोक जो बंदी बनाई गई थी वहाँ क्या हाल हो रहा होगा। तो प्रकृति चित्रण हमें जो है रामचरितमानस में, चाहे वो उत्तर रामायण हो, किसी भी तरह की जो रामचरितमानस लिखा गया विद्वानों के द्वारा, हमें वहाँ पर प्रकृति का वर्णन मिलता है। और लोक कल्याण की भावनाओं से जो रामचरितमानस है, राम भक्ति काव्य है, वो ओत प्रोत है। ये याद रखिएगा, जो तुलसीदास ने जो लिखा रामचरितमानस, ने लिखा उत्तर रामायण, वे जो है लोक कल्याण के लिए लिखा। और नाम की महिमा यहाँ बहुत है, या तुलसीदास में हो, चाहे वो कबीरदास में हमने पढ़ा संत काव्य में, नाम की महिमा बहुत है। वे कहते हैं, तुलसीदास ने स्वयं लिखा है, राम एक तापस दिए तारी, नाम कोटि खल कुमत सुधारी। कि राम ने तो एक तपस्वी अहिल्या का उद्धार किया था, लेकिन नाम ने तो कई मूर्खों को सुधार कर दिया। इसी नाम आधारा, सिमर सिमर नर उतरी पारा। यदि किसी उतरी पारा, अब पारा अर्थ का दो ले सकते हैं। पारा होता है कि या तो भवसागर से पार, और पारा का अर्थ ये भी लगाया जा सकता है कि गुस्सा, कि यदि किसी व्यक्ति को बहुत क्रोधित स्वभाव का है, बड़ा तनाव में है, बड़ा प्रचंड उसका जो है स्वभाव है, तो उसको राम नाम लेना चाहिए। राम नाम जो है क्या लिखते हैं, कलयुग केवल नाम आधारा, सिमर सिमर नर उतरी पारा। तो हम मैं बताना चाहूँगा इन कवियों की भाषा जो थी वो कौन सी थी, अवधी, क्योंकि।
जो आसपास की भाषा है, अयोध्या की भाषा है, उसको अवधी कहा जाता है। तो आज भी जो है अवधी पहले बोली थी, चाहे वो ब्रज भाषा थी, ब्रज जो है वो भी बोली थी और जो अवधी है वो भी बोली थी, लेकिन बोली जो थी, जैसे ब्रज जो है सूरदास के हाथों में पड़ी, वो भाषा का रूप धारण कर लिया उसने, वैसी अवधी जो थी तुलसीदास के हाथों में पड़ी तो उसने रूप ले लिया भाषा का। तो अवधी भाषा, अब मैं संक्षेप रूप में आपको जो आज तक हमने किया सेशन में, पिछले सेशन में अब तक, उसके बारे में संक्षेप से तेजी तेजी से बताना चाहूँगा। हमने पढ़ा आदिकाल। आदिकाल में हमने पढ़ा संतों की भाषा। जो संतों की भाषा थी वो सदुकड़ी थी, क्योंकि संत यहाँ वहाँ जो है यायावर थे। संतों की भाषा के जहाँ भी वे जाते थे वे प्रयोग करते थे अलग अलग भाषाओं के साथ, भाषाओं के शब्दों को पढ़ा। सूफी काव्यों की जो भाषा थी वो अवधी थी। हमने कृष्ण भक्ति साहित्य पढ़ा, जो सूरदास ने हिंदी साहित्य को अमूल्य पूरी बौछारें, शब्दों की पूरी बौछारें हिंदी साहित्य की ओर कर दी। और वैसे ही तुलसीदास से तुलसीदास ने रामचरितमानस लिख के अवधी भाषाओं का प्रयोग करके अवधी शब्दों की बौछारें हिंदी साहित्य पर कर दी। यदि हम एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर की की ओर चलें तो हम देखते हैं वहाँ भी कई तरह की अपभ्रंश भाषाएं थी। उन अपभ्रंश भाषाओं में जैन साहित्य हमने पढ़ा, सूफी जैन साहित्य के बाद हमने पढ़ा सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य। ये अलग अलग साहित्यों का जो वर्णन हुआ, जो अलग अलग भाषाओं का वर्णन हुआ। एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा विद्यापति की। हमने आदिकाल में, कल हमारा जो है थोड़ा सेशन रह गया था, आदिकाल में एक बहुत प्रमुख कवि हुए हैं विद्यापति। विद्यापति ने क्या जो भाषा का प्रयोग किया था वो किया था मैथिली और अवहट्ट का, और विद्यापति को मैथिली कोकिल कहा जाता है, मैथिली कोकिल। और उन्हें जो है जयदेव के नाम से भी, अभिनव जयदेव के नाम से भी अभिहित किया जाता है। तो अब आज तक जो हमने आदिकाल पढ़ा, भक्ति काल पढ़ा, और आगे जो हम सेशन में रीति काल पढ़ेंगे उसमें की भाषा का, और फिर फटाफट जो है हम जो है और आपका जो है ये सेशन जो है कंप्लीट होगा। मैं आपको दोबारा इसको थोड़ा संक्षेप रूप में, निष्कर्ष रूप में बताऊंगा कि आज तक जो हमने पढ़ा 1050 से 1700 तक जो हिंदी भाषा थी वो अलग-अलग थी। अपभ्रंश भाषा का प्रयोग हुआ, खड़ी बोली का प्रयोग हुआ, अवधी बोली का प्रयोग हुआ, ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ, मैथिली भाषा का प्रयोग हुआ, डिंगल भाषा का प्रयोग हुआ, बिंग पिंगल भाषा का प्रयोग हुआ, संध्या भाषा का प्रयोग हुआ, सदुकड़ी भाषा का प्रयोग हुआ। आज तक जो हमने पढ़ा, ब्रज का प्रयोग हुआ, हमने पढ़ा अलग अलग भाषाओं का हिंदी की जो साहित्य था वो आज तक रचा गया। अब जो हम अगला सत्र पढ़ेंगे उसमें हम करेंगे रीतिकाल और उसकी भाषा के बारे में, फिर आधुनिक काल की भाषा के बारे में बात करेंगे जो अगला सत्र होगा, और जो अंतिम सत्र होगा उसमें आपको हिंदी की व्याकरण जिसमें स्वर व्यंजन के बारे में आपको शिक्षा दी जाएगी। तब तक आप दोहराइए और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।